आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So guys इस सवाल में हमारा क्या है कि एक बॉल है वन के का, जो कि ड्रॉप करते हैं vertically vertically on the floor with a speed of 25 metre per second ठीक है? तो मान लो कि ये एक फ्लोर है, इस पर बॉल गिरा, बॉल की उसकी इस तरह से गिरा कि 25 मीटर पर सेकेंड इनिशियली उसकी वेलोसिटी थी, ठीक है? उसके बाद ड्रॉप करने के बाद रिबाउंड किया रिबाउंड किया तब उसकी वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकेंड थी, ठीक है? हमें बताना है कि पहले बताना है कि what impulse acts on the ball during the contact. तो इस बीच में इस बीच में हमारा इम्पल्स क्या जनरेट होगा, ठीक है? तो इम्पल्स जो होती है हमारी, इम्पल्स सभी को पता है कि इम्पल्स जो होती है वो चेंज इन मोमेंटम के बराबर होती है, ठीक है? इम्पल्स जो होती है चेंज इन मोमेंटम के बराबर होती है और यहाँ पे यहाँ पे जो चेंज इन मोमेंटम होगा वो final momentum minus initial momentum होगा, मतलब कि P F minus P I, ठीक है? Final momentum minus initial momentum. Final momentum हमारा क्या है, रिबाउंड करने के बाद इसकी वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकंड होती है और अपवर्ड डायरेक्शन में होती है, तो मतलब कि मोमेंटम जो होगा one into ten upward direction में होगा, ठीक है? और इनिशियल मोमेंटम क्या है, इनिशियल मोमेंटम हमारा 25 मीटर पर सेकंड से नीचे की तरफ आ रही थी, तो वन इंटू ट्वेंटी फाइव नीचे की तरफ, ठीक है? वन इंटू ट्वेंटी फाइव डाउनवर्ड, ठीक है? ये हमारा दो मोमेंटम हो गया, इनका जो डिफरेंस होगा वो हमारा इम्पल्स होगा। तो इम्पल्स हमारा क्या हो जाएगा, इसको अगर लिखे one into ten upward direction में हमारा ये momentum final momentum minus minus of one into twenty five upward direction में ये भी, ठीक है? तो दोनों को डायरेक्शन को एक जैसा कर दो तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ten plus twenty five means thirty five thirty five K G metre per second upward direction, ठीक है? तो चेंज इन मोमेंटम हो गया thirty five K G metre per second हो गया और जो उसकी डायरेक्शन होगी वो अपवर्ड डायरेक्शन होगी, ठीक है? तो इम्पल्स जो हमारा हो गया, इम्पल्स फाइनली हमारा thirty five K G metre per second upward direction होगी, ओके? तो ये हमारा पहला केस निकल गया। दूसरे में क्या कर रहा था, बी में हमारा कह रहा है कि if the ball is in contact for 0.02 second what is the average force exerted on the floor, ठीक है? एक्सर्टेड, हमें एक्सर्टेड एवरेज फोर्स बताना है, तो हमें पता है कि जो फोर्स होती है एफ डेल्टा टी जो होती है वो हमारी इम्पल्स के बराबर होती है, ठीक है? और यहाँ पे जो डेल्टा टी है वो हमारी 0.02 सेकेंड है, तो हमारा जो फोर्स हो जाएगा, फोर्स हमारा आई सॉरी एफ जो हो जाएगा वो I divided by delta T हो जाएगी, और आई हमने अभी अभी कैलकुलेट की thirty five K G metre per second upward direction में थी, डिवाइडेड बाई डेल्टा टी जो है, डेल्टा टी हमारा 0.02 सेकेंड, मतलब कि divided by 0.02, okay, divided by 0.02 मतलब कि ये जो हो जाएगी हमारी 1750 न्यूटन की हो जाएगी, ठीक है? 1750 न्यूटन अपवर्ड डायरेक्शन में, ओके। और ये जो फोर्स है अपवर्ड डायरेक्शन है, ये फोर्स हमारा बॉल पे लग रहा है, ठीक है, ऑन द बॉल, ठीक है, ऑन द बॉल, ये बॉल, ये फोर्स जो है 1750 न्यूटन वो अपवर्ड डायरेक्शन में बॉल पे लग रहा है, ठीक है। और हमें बताना था क्या है कि what is the average force exerted on the floor, ठीक है। तो बॉल पे अगर हमारा 1750 न्यूटन का अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है तो जो फ्लोर पे फोर्स लगेगा वो इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगेगा, ठीक है। फोर्स ऑन द फ्लोर जो होगा, फोर्स ऑन द फ्लोर जो होगा इक्वल होगा और अपोजिट डायरेक्शन में होगा, मतलब कि ये 1750 न्यूटन का डाउनवर्ड डायरेक्शन रहेगा, ठीक है, इक्वल और अपोजिट, ठीक है, इक्वल और अपोजिट डायरेक्शन में हमारा फ्लोर पे फोर्स लगेगा Newton third law of motion की वजह से, तो ये हमारा 1750 न्यूटन डाउनवर्ड डायरेक्शन में हमारा ग्राउंड पे फोर्स लगेगा, ठीक है, फ्लोर पे फोर्स लगेगा। तो ये हमारा आंसर हो गया सेकंड केस का, ठीक है, 1750 न्यूटन डाउनवर्ड डायरेक्शन, ओके। तो दोनों केसेस हमारे सॉल्व हो गए।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।